सब्सक्राइब कीजिए Zaikedar Khana चैनल को और साथ में बेल आइकॉन को भी दबाइए, जिससे मेरी लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे। और जो चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं उनका तहे दिल से शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Zaikedar Khana. आज मैं आपके साथ खिचड़े की रेसिपी शेयर करूंगी। इसको हलीम Daleem भी बोला जाता है। मुहर्रम पे तो लोग अक्सर घरों में खिचड़ा बनाते ही हैं, या फिर जब भी हमारा कुछ अच्छा खाने का मन हो तो हम इस खिचड़े को बना सकते हैं। ये वन पॉट मील होता है और बहुत ज़्यादा पौष्टिक और हेल्दी भी होता है। खिचड़ा बनाने के लिए मैंने एक और आधी कटोरी गेहूं लेकर इनको रात भर मैंने पानी में भिगा दिया था। जब ये अच्छी तरह से भीग चुके तो इनको मैंने उबाल लिया है। उबालते वक्त इसमें मैंने आधा चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, जिस कटोरी से गेहूं लिए थे उसका तीन गुना मैंने पानी डाला था। हाई फ्लेम पर पहले मैंने एक विसल लगाया। इसके बाद गैस की फ्लेम को लो करके 30 मिनट के लिए इन गेहूं को पूरी तरह मैंने पका लिया। जब गेहूं पक चुके तो इनको मैंने मैश कर लिया। आधे गेहूं को मैंने मिक्सर के जार में डालकर मोटा मोटा पीस लिया है। जिस कटोरी से गेहूं लिए थे उसी कटोरी से मैंने आधी कटोरी उड़द की दाल ली है, बिना छिलके वाली दाल है। आधी कटोरी मूंग की दाल, आधी कटोरी चावल, आधी कटोरी तुअर की दाल, आधी कटोरी मसूर की दाल और एक तिहाई कटोरी मैंने चने की दाल ली है। चने की दाल थोड़ी सी ज़्यादा लेंगे। इन दालों को अच्छी तरह धोकर तीन घंटे के लिए पानी में भिगा देंगे। इसके बाद इनको उबाल लेंगे। उबालते वक्त आधा चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और दालों का डबल पानी डालेंगे। हाई फ्लेम पर पहले एक विसल लगाएंगे। इसके बाद लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पका लेंगे। जब पूरा प्रेशर निकल जाएगा तो दालों को अच्छी तरह मैश कर लेंगे। 400 ग्राम मटन लिया है, इसको भी मैंने अच्छी तरह धोया। इसके बाद आधा चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक कप पानी डालकर इसको उबाल लिया। हाई फ्लेम पर एक विसल लगाई। इसके बाद 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लिया। गोश्त अच्छी तरह गल जाना चाहिए। यहाँ पर हम बोनलेस या फिर विद बोन मटन भी ले सकते हैं, जो भी हमारी मर्जी हो। आठ बड़ी प्याज लेके इनको मैंने स्लाइस में काट लिया है। मसालों में तीन तेज़ पत्ते, एक स्टार फूल, एक जावित्री, आठ दस काली मिर्चें, दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, पाँच छः लौंग, आधा छोटा चम्मच साजीरा, आधा छोटा चम्मच सफ़ेद जीरा, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, तीन छोटे चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच नमक, दो छोटे चम्मच गरम मसाला पाउडर, दो छोटे चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, छः हरी मिर्चें और एक बंच मैंने धनिया पत्ती का लिया है। धनिया पत्ती ज़्यादा लेंगे, खिचड़े में इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। गैस ऑन करके उस पर मैंने एक कुकर रख दिया है। अगर हम ज़्यादा क्वांटिटी में खिचड़ा बना रहे हैं तो एक बड़ा सा पतीला हम ले सकते हैं खिचड़ा बनाने के लिए। अब इस कुकर में चार बड़े चम्मच में तेल डाल देती हूँ। जैसे ही तेल अच्छी तरह गर्म हो जाएगा, जो प्याज मैंने ली थी उसमें से आधी प्याज कुकर में डाल दूँगी और इस प्याज को अच्छी तरह क्रिस्पी ब्राउन में फ्राई कर लूँगी। लगातार चलाते हुए हाई फ्लेम पर इस प्याज को क्रिस्पी ब्राउन होने तक फ्राई कर लें। प्याज अच्छी तरह ब्राउन फ्राई हो चुकी है, इसको अब मैं बाहर निकाल लेती हूँ। तेल को दोबारा गर्म करके इसमें अब मैं खड़े गरम मसाले डालूँगी, तेज़ पत्ता और बाकी के सभी मसाले मैं इसमें डाल देती हूँ। कुछ सेकंड इन मसालों को फ्राई करूँगी। इसके बाद इसमें जो बची हुई प्याज थी वो डाल देती हूँ। लगातार चलाते हुए हाई फ्लेम पे इस प्याज को मैं लाइट ब्राउन फ्राई कर लूँगी। जैसे ही प्याज लाइट ब्राउन फ्राई हो जाएगी, इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दूँगी। लहसुन अदरक के पेस्ट को पाँच मिनट में मीडियम फ्लेम पर भून लूँगी। लहसुन अदरक जब भुन जाएगा तो इसमें बाकी के सूखे मसाले मैं डाल दूँगी। सूखे मसाले डालने के बाद में साथ में थोड़ा सा पानी भी डाल देती हूँ, जिससे मसाले गीले हो जाएंगे और तले में चिपकेंगे नहीं। अब इन मसालों को 10 मिनट में मीडियम फ्लेम पर भून लूँगी। अगर ज़रूरत होगी तो बीच में थोड़ा थोड़ा पानी भी मैं डालूँगी। देखिए मसाले अच्छी तरह से भून रहे हैं। अब इसमें मैं हरी मिर्चें डाल देती हूँ। हरी मिर्चों को भी कुछ सेकंड फ्राई कर लूँगी। जो गोश्त उबाल कर रखा था वो डाल देती हूँ। गोश्त को भी मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट में भून लूँगी। बीच बीच में जो गोश्त वाला पानी है वो भी डालते जाऊंगी। जब गोश्त अच्छी तरह भुन जाएगा तो करछी की हेल्प से इसके मैं छोटे छोटे पीस कर लेती हूँ। देखिए इस तरह से दबाते जाएं और पीस कर लें। सारे मसाले अच्छी तरह भुन चुके हैं। अब इसमें मैं गेहूँ और जो दालें उबाल कर रखी थी वो डाल देती हूँ। दालें और गेहूँ डालने के बाद में देखिए इसकी कंसिस्टेंसी हम देख लेंगे। खिचड़ा अभी गाढ़ा है। खिचड़ा गाढ़ा होने पर इसमें ठंडा पानी नहीं डालना है। पानी को पहले अच्छी तरह गर्म करना है, उसमें उबाल आना चाहिए। इसके बाद इसमें पानी ऐड कर दें। कंसिस्टेंसी हम अपने हिसाब से रख सकते हैं, जितना गाढ़ा पतला खिचड़ा हमें चाहिए उस हिसाब से पानी डाल दें। शुरू में थोड़ा सा पतला ही रखें क्योंकि खिचड़े को हम कुछ मिनट पकाते भी हैं, खिचड़ा गाढ़ा होगा। जब पानी अपने हिसाब से डल जाए तो इसमें नमक ऐड कर दें और नमक में अपने जायके के मुताबिक डाल सकते हैं। गरम मसाला पाउडर भी डाल देंगे। गरम मसाला पाउडर को भी मिक्स कर लें और खिचड़े में उबाल आने देती हूँ। जैसे ही उबाल आ जाएगा गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और 15 मिनट लो फ्लेम पर इसको पकाएंगे। आधे से ज़्यादा खिचड़े को कवर कर देंगे और बीच बीच में इसको चलाते भी रहना है, नहीं तो खिचड़ा तले में चिपक सकता है। देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं खिचड़े को पकते हुए। धनिया पत्ती डालकर मिक्स कर लूँगी। कुछ सेकंड धनिया पत्ती के साथ में खिचड़े को पका लेती हूँ। बहुत ही बेहतरीन खुशबू आ रही है खिचड़े से, सारा घर खुशबू से महक उठा है। यकीन मानिए दोस्तों, बहुत ही टेस्टी खिचड़ा बनता है। इस तरीके से आप ज़रूर बनाएं, खाएं और सभी को खिलाएं। खाने वाले आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। अब मैं गैस की फ्लेम को बंद कर देती हूँ और खिचड़े को सर्व कर लूँगी। देखिए फ्रेंड्स, जायकेदार लजीज खिचड़ा बन चुका है। बहुत ही बेहतरीन खिचड़ा बना है, इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब इसके ऊपर जो ब्राउन प्याज मैंने की थी वो डाल दूँगी। धनिया पत्ती डाल देंगे, गरम मसाला डालेंगे, नींबू का रस डालें और सर्व करें, खाएं और सभी को खिलाएं। खाने वाले आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। बहुत ही बेहतरीन खिचड़ा बना है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर कीजिए। आपके प्यार और सपोर्ट की मुझे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। इसी तरह आपका साथ हमेशा बनाए रखिए। तो मिलते हैं एक बार फिर Zaikedar Khana में। जब तक आप अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।